श्रीगंगानगर के घड़साना स्थित पतरोड़ा गाँव में लाखों की संख्या में टिड्डी दल ने हमला कर दिया। भारत पाक सीमा के नजदीकी क्षेत्र में पाकिस्तान की ओर से लाखों की संख्या में टिड्डियों ने प्रवेश कर लिया और करीब 22 किलोमीटर क्षेत्र में फसलों को चट कर दिया। अचानक हुए टिड्डी हमले ने किसानों की चिंता बढ़ा दी। किसान ने फसल बचाने के लिए अपने स्तर पर कई प्रयास भी किए।
घड़साना के निकटवर्ती गाँव में एक तरफ corona का काल, वहीं दूसरी तरफ टिड्डियों का आतंक। बॉर्डर से कहीं ना कहीं करोड़ों की संख्याओं में टिड्डियों ने अटैक कर दिया है। नव अंकुरित फसल जो है वो चौपट हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि खाली पीपे और थालियाँ लेकर जो है, जो किसान है, जो ग्रामीण है, वो कहीं ना कहीं खेतों में आ चुके हैं और टिड्डियों को उड़ाने का प्रयास कर रहे हैं। वहीं निकटवर्ती ग्राम पंचायत के जो सरपंच हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, जिस प्रकार आज किसानों की फसल जो चौपट हो चुकी है, टिड्डियों का एक तरफ अटैक और दूसरी तरफ corona का काल, क्या कहेंगे?
बिल्कुल, मेरे पड़ोसी ग्राम पंचायत है पतरोड़ा, मैं घड़साना सरपंच हूँ। और जैसा कि अभी हमने सड़क पर देखा टिड्डियों का सिस्टम और इधर खेत के अंदर भागती हुई परिवार पूरा भाग रहा है, थाली बजा रहा है, टिड्डियों को उड़ाने का प्रयास कर रहा है कि जैसे तैसे उनके खेत में टिड्डियाँ नहीं बैठे। तो निश्चित रूप से किसान के ऊपर दोहरी मार है, एक तो corona का कहर है और दूसरा ये टिड्डियों का कहर है। दोनों ही प्राकृतिक आपदाएँ हैं और इस समय जो मानव जाति है वो दोनों प्राकृतिक आपदाओं से परेशान है। आज एक और जहाँ सूर्य ग्रहण के दर्शन करने के लिए पतरोड़ा गाँव, पूरा पतरोड़ा जो गाँव है पूरे भारत का केंद्र बिंदु बना हुआ था कि सूर्य ग्रहण पतरोड़ा से दिखाई देने वाला था। वैसे टिड्डियों के मामले में भी घड़साना का पतरोड़ा क्षेत्र जो है अब सुर्खियों में आने वाला है।
बिल्कुल, पहले भी कहीं ना कहीं टिड्डियों ने अटैक किया है, फसलें चौपट हो चुकी है। क्या संबंधित महकमे को अवगत करवाया आपने?
अभी तक मैं यहाँ के सरपंच से बात करता हूँ, अभी चहल साहब हैं, सरपंच साहब हैं, उनसे बात करके उनको जो कृषि प्रेक्षक यहाँ लगाए गए उनको अवगत करवाएंगे। अभी शायद जो किसान है वो बेचारे खेतों में भाग रहे हैं, बेटियां, बच्चियां और माताएं बहन लगी हुई हैं थाले हाथ में थाली लेकर, करछियां लेकर बजाने के लिए, ताकि जैसे तैसे उनके खेतों में टिड्डियां नहीं बैठे।
बिल्कुल, आप देख सकते हैं कि तमाम जो ग्रामीण हैं वो इन टिड्डियों को उड़ाने का प्रयास कर रहे हैं ताकि ये जो फसल है वो कहीं ना कहीं बच सके। वहीं संबंधित महकमे को भी अवगत करवाया जाएगा ताकि वो कहीं ना कहीं बार-बार बॉर्डर इलाके से ये टिड्डियां अटैक कर रही है और बार-बार किसान ये मांग भी करते हैं कि जो इनकी फसल जो मुआवजा है वो दिया जाए ताकि कहीं ना कहीं उसे राहत मिल सके। मैं मेरे सहयोगी धीरज के साथ विकास पारिक, A1TV Gharsana.
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV न्यूज। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।